प्रिय विद्यार्थियों, subject business economics, diagrammatic and graphic representation of data, समंकों का चित्रमय एवं बिंदु रेखीय प्रस्तुतिकरण पार्ट नाइन्थ के लिए डिजिलेसन्स ऑफ नवांकुर में आप सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर स्वागत है। तो इस वीडियो में हम जो है आवृत्ति वितरण के बिंदु रेख तैयार करेंगे, ठीक है। तो चलिए शीघ्र ही प्रारंभ करते हैं। स्क्रीन पर आप देख रहे हैं आवृत्ति वितरण बिंदु रेख, क्या लिखा है? आवृत्ति वितरण बिंदु रेख। इसमें आवृत्ति वितरण बिंदु रेख का अर्थ है कि आवृत्ति वितरण बिंदु रेख क्या करेगा, आंकड़ों की आवृत्ति वितरण को प्रदर्शित करता है, ठीक है। आंकड़ों की जो आवृत्ति होती है उस आवृत्तियों की संरचना के अनुसार उनको प्रदर्शित करने वाले रेख को बिंदु आवृत्ति वितरण बिंदु रेख कहेंगे। आवृत्ति वितरण बिंदु रेख निम्न प्रकार के हो सकते हैं। नंबर एक क्या है, रेखा आवृत्ति चित्र या लाइन डायग्राम जिसको बोल सकते हैं फ्रीक्वेंसी के साथ। और दूसरा है बारंबारता चित्र या आवृत्ति आयत चित्र हिस्टोग्राम जिसको बोलते हैं। उसके बाद है आवृत्ति बहुभुज अर्थात फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन है। और उसके बाद जो है आवृत्ति वक्र या फ्रीक्वेंसी कर्व है। और पांचवा प्रकार जो है संचय आवृत्ति वक्र या ओजाय वक्र जिसको हम कहते हैं। तो ये है आवृत्ति वितरण के प्रकार या आवृत्ति वितरण बिंदु रेख के प्रकार पांच। इनका हम यहाँ पे वर्णन करने वाले हैं। सबसे पहले देखिए क्या है, रेखा आवृत्ति चित्र अर्थात लाइन फ्रीक्वेंसी डायग्राम है। लाइन फ्रीक्वेंसी डायग्राम के लिए आप थोड़ा सा समझ लीजिए क्या होता है। रेखा आवृत्ति चित्रों का प्रयोग कहाँ किया जाता है, खंडित श्रेणी या विच्छिन्न श्रेणी में के समंकों को प्रदर्शित करने हेतु किया जाता है। रेखाओं के स्थान पर क्या करते हैं हम, पतले डंडों का भी प्रयोग किया कर सकते हैं। पत-, इन डंडों का प्रयोग करने पर उन्हें हम फ्रीक्वेंसी बार डायग्राम कह सकते हैं, ठीक है। तो आप देखते हैं हम इसको तैयार करने वाले हैं। स्क्रीन पर आप देख रहे हैं आवृत्ति वितरण बिंदु रेख है, इसके बारे में अर्थ है, टेक्स्ट के रूप में प्रस्तुत किया है, उसके प्रकार हैं पांच। फिर रेखा आवृत्ति चित्र है, रेखा आवृत्ति चित्र के लिए हमने बता दिया क्या करना है। और इसके बाद देखिए आप रेखा आवृत्ति चित्र का एक उदाहरण है। परिवार का सदस्य, परिवार की सदस्य संख्या या सदस्य हैं, ऊंचाई सेंटीमीटर में दी है और इसको क्या करना हमें रेखा आवृत्ति चित्र तैयार करना है अर्थात लाइन डायग्राम करना है। लाइन डायग्राम के लिए हमेशा ध्यान रखेंगे आप कि जो एक्स अक्ष है उस पर हम लिखेंगे संख्याएँ, नंबर्स लिखेंगे और जो बाएँ अक्ष है उस पर क्या लिखेंगे, मूल पद लिखेंगे, ठीक है ना। अब मूल पदों को देखिए आप सभी को कितना किया गया है कि इनको जो है पैमाना वाई अक्ष पर एक सेंटीमीटर है ना, वाई अक्ष पर क्या है, एक सेंटीमीटर बराबर बीस सेंटीमीटर। तो इन सभी अंकों के लिए, समंकों के लिए हमने बीस बीस के अंतर से क्या कर दिया है, बीस बीस के अंतर से लिख दिए। ये बीस, चालीस, साठ, अस्सी, सौ, एक सौ बीस, चालीस, साठ, एक सौ अस्सी लिख दिए। तो ये बीस बीस के अंतर से लिख दिए। अब क्या करना है हमें, अब इन्हीं अंकों के लिए हमें रेखा बिंदु बनाना है। पहले बिंदु कैसे बनाए, बिंदु लिख दो या डायरेक्ट रेखा खींच दो उतनी। तो पहली संख्या के लिए रेखा कितनी है, पचास। यहाँ से स्टार्ट की रेखा कितनी बन गई, पचास। ये पचास बन गई ना। यहाँ ध्यान रखना बनाने में थोड़े से ये कम या अधिक हो सकती है। दूसरी रेखा कौन सी बन जाएगी, सत्तर, पचास से थोड़े ऊपर। फिर तीसरी रेखा बन जाएगी कौन सी, एक सौ बीस। एक सौ बीस के बाद कितनी बन जाएगी, एक सौ अठहत्तर। अठहत्तर इसकी ऊंचाई है। फिर कितनी है, एक सौ बावन, फिर एक सौ दस और पैंतालीस। ये रेखाएँ बन गई। इन रेखाओं के माध्यम से हमने सदस्य संख्या की ऊंचाई को प्रस्तुत किया है। तो ये है कौन सा रेखा आवृत्ति चित्र, लाइन फ्रिक्वेंसी डायग्राम, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं उसी सवाल को, अर्थात सवाल नंबर जो है अपना सत्रह है, उसी को हमें सूच, उनकी जो सूचना है, समंक है, उन समंकों को आवृत्ति दंड चित्र के द्वारा प्रस्तुत करना है। आवृत्ति दंड का मतलब आपको मालूम है क्या होता है कि वो जो एक रेखा थी उसको डबल लिखना, मतलब दो थोड़े से मोटे आकार में लिखना है और अलग-अलग यदि लिखते हैं हम तो ये क्या होता है, दंड चित्र कहलाते हैं, ठीक है ना। तो आप देख रहे हैं इसको भी वैसे की वैसे आ एक्स अक्ष है, एक्स अक्ष है, एक्स अक्ष पर क्या है, संख्या दी है वही क्रम है ना, क्रमांक दिया है एक्स अक्ष पर, बाय अक्ष पर वही के वही दिए हैं, सेम टू सेम है, लेकिन इसमें क्या है, जो रेखा थी उसको क्या कर दिया, डबल बना दिया, और हालाँकि ये अलग अलग है ना, ये बना दी, डबल डबल बना दिए बार। तो ये है आवृत्ति दंड चित्र, ठीक है ना, आवृत्ति दंड चित्र है। अब आवृत्ति दंड चित्र है, इसमें आवृत्तियों को प्रस्तुत किया गया, उनको ऊंचाई पद मूल्यों के अनुसार ऊंचाई को, ठीक है। ये था आपका आवृत्ति दंड चित्र।
उसके बाद देखिए आवृत्ति बारंबारता या आवृत्ति आया चित्र, हिस्टोग्राम जिसको बोल सकते हैं। इसमें क्या होगा, आवृत्ति बारंबारता में क्या होगा? आवृत्ति बारंबारता में ध्यान रखना है आपको कि यहाँ पर जो प्रस्तुतिकरण किया जाएगा वह मुख्य रूप से जो है उसमें अखंड श्रेणी में किया जाता है। अखंड श्रेणी की जो आवृत्तियाँ होती हैं उनको प्रदर्शित किया जाता है। जब अखंड श्रेणी का नाम आता है तो हम तुरंत समझ जाते हैं उनमें एक वर्ग रहता है, वर्ग की आवृत्तियों को ही प्रस्तुत किया जाएगा इसमें। तो चलिए प्रारंभ करते हैं, इसको भी शीघ्र ही समझना। आप देख रहे हैं आवृत्ति आया चित्र हिस्टोग्राम द्वारा निम्नलिखित समंकों को प्रदर्शित करना है। ये एग्जामिनर भी समझ रहा है, पूछने वाला भी समझ रहा है। क्या समझ रहा है कि आवृत्ति आया चित्र द्वारा निम्नलिखित समंकों को प्रदर्शित करना है, ठीक है। तो आप देखिए वर्ग वाला सवाल है, जीरो से दस, दस से बीस, बीस से चालीस, बीस से तीस, तीस से चालीस ये दिए हैं। तो हमने नीचे आधार रेखा पर क्या लिख लिया, आधार रेखा पर हमने ये लिख लिए वर्ग। ध्यान रखना क्या लिख लिए, वर्ग। जी वर्ग लिखे हैं, जी वर्ग दस, जे बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस पचास, ये लिख लिए। अब मूल रेखा जो है, मूल रेखा पर क्या लिखेंगे, पदमूल लिखेंगे। पदमूल वही रहेगा, कौन सा काल्पनिक हमने बनाया था, जीरो से दस, दस से बीस, बीस तीस, तीस चालीस, पचास साठ, साठ सत्तर, सत्तर अस्सी, अस्सी से नब्बे और नब्बे से सौ। अब क्या किया है कि जो भी इनकी जो संख्या है उस संख्या आवृत्ति संख्या को हमने प्रस्तुत किया है। तो देखिए पहली संख्या कितनी है, पच्चीस। आप पच्चीस समझ रहे हैं, तीस और बीस के बीच में आएगा पच्चीस। तो हमने यहाँ से क्या किया, लाइन खींच दी और यहाँ मिला दिया। उसके बाद दूसरा कितना है, दस से बीस वाले में, दस से बीस वाले में कितना है, पैंतालीस। तो हमने यहाँ से रेखा बनाई और यहाँ तक बना दी, ठीक है। अब उसके बाद अड़सठ पे बनाना है तो यहाँ से रेखा बनाई, इसकी ऊंचाई कितनी हो गई, अड़सठ। फिर उसके बाद नब्बे की ऊंचाई बनाना है और नब्बे के बाद पुनः कितनी बनाना, बहत्तर की ऊंचाई बनाना है। बहत्तर के बाद साठ और साठ के बाद चालीस और चालीस के बाद तीस। तो ये प्रस्तुतिकरण होगा है किसका, ये प्रस्तुतिकरण कहलाएगा आवृत्ति आया चित्र, और वर्ग वाले सवालों में ये होगा। इसको ध्यान रखना, आप बार बार इसको सुनना और आप जो है वहाँ पे प्रैक्टिकल उदाहरण कर सकते हो। और इतना भी ध्यान रखना आपको कि फीस है उसको भी समय समय पर आपको जमा कराना है, जिससे कि क्लासें रेगुलर चलती रहें और हम लोग भी एनर्जी से आपको अच्छे से अच्छे मैटर उपलब्ध करा सकें, है ना। तो ये आपको मिल जाएगा।
अब तीसरा है कौन सा? आवृत्ति बहुभुज है। आवृत्ति बहुभुज क्या है? देखिए, आवृत्ति बहुभुज जो है वो एक प्रकार का जो है आया चित्र है। कौन सा? आवृत्ति आया चित्र है। आवृत्ति आया चित्र में हमें अगर बहुभुज बनाना है, पॉलीगॉन बनाना है तो उसके लिए कुछ नहीं करते, सेम वही की वही प्रोसेस रहती है। उसमें हम जो है एक वक्र डाल देते हैं। वक्र डाल देते हैं कहाँ पर? जो आया चित्र होते हैं उनके मध्य बिंदु पर, उनका जो शीर्ष होता है ना, शीर्ष में मध्य में हम बिंदु लिखते हैं, उन बिंदुओं को उस वक्र के द्वारा मिला देते हैं। आप जैसा कि अगले सवाल में देख सकते हैं। अगला सवाल वही का वही है, मतलब वर्ग वाला सवाल, उसकी संख्या दी, आवृत्तियां दी हैं और जीरो से दस, दस से बीस जो कि एक्स अक्ष पर लिखी हैं, और उसके बाद जो है पाँच, पाँच से दस, दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस, बीस से पच्चीस, पच्चीस से तीस और पैंतीस तक उसके हमने संख्या लिख ली प्राप्तांकों की। फिर हमने वैसे के वैसे इसको आवृत्ति आयत चित्र को बना दिया। आवृत्ति आयत चित्र को बनाने पर उसके शीर्षों में हमने ये बिंदु लिख दिए, ये बिंदु लिख दिए। बिंदु ऐसे ही लिखाएंगे कि नहीं, बिंदु लिखे हैं। अब बिंदुओं को लिखने के बाद हमने क्या किया, इनको एक उससे रेखा से मिला दिया जी, ऐसे मिला दिया। तो ये बन गया कौन सा आवृत्ति वक्र बन गया। आवृत्ति वक्र मतलब आ, नहीं, आवृत्ति बहुभुज जिसको बोल सकते हो आप, ठीक है, आवृत्ति बहुभुज या पॉलीगॉन जिसको बोल सकते हो। फिर उसके बाद है, हम ये समझ गए आप, आसानी समझ में आ गया होगा। उसके बाद देखते हैं हम आवृत्ति वक्र, फ्रिक्वेंसी कर्व। फ्रिक्वेंसी कर्व भी वैसे ही बनेगा, लेकिन फ्रिक्वेंसी कर्व जो है जरूरी नहीं है कि उसको बिंदुओं को मिलाए, जो आवृत्ति आयत चित्र उनको मिलाए। देखिए हम इसको प्रारंभ करते हैं। निम्न सूचनाओं से आवृत्ति वक्र तैयार कीजिए या बनाइए। निम्न समंकों से क्या बनाना इस सवाल में तीनों आ जाएंगे। नंबर एक आवृत्ति आयत मतलब हिस्टोग्राम बनाना है, सेकंड बनाना आवृत्ति बहुभुज अर्थात फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन बनाना है, फिर इसके बाद आवृत्ति वक्र अर्थात फ्रीक्वेंसी कर्व बनाना है। चलिए तो प्रारंभ करते हैं। जीरो से दस, दस से ये कहाँ तक है, नब्बे से सौ तक के वर्ग बनना है और वर्गों के सामने उनकी आवृत्ति दी है, ठीक है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। आवृत्ति में आप देखते हैं कि एक्स अक्ष पर वही है, क्या है, संख्या है, और वाई अक्ष पर देखिए, वाई अक्ष पर जो है नंबर ऑफ स्टूडेंट है, है ना, नंबर ऑफ स्टूडेंट है। तो हम क्या करेंगे, ये वक्र पहले बनाएंगे, वो आवृत्ति आयत चित्र बनाएंगे और फिर बिंदु लिखेंगे, और बिंदुओं के माध्यम से देखिए हम जानते हैं पहले हमने बनाए क्या, आवृत्ति आयत चित्र बनाए। जिस सभी आवृत्ति आयत चित्र बना देने के बाद क्या है, इनके हमने शीर्ष मिला दिए, शीर्षों पे एक बिंदी रखी है और उस बिंदी को हमने ये बिंदी रखी है और बिंदी के माध्यम से हमने उसको मिला दिया जी, इस प्रकार से मिला दिया जी, मिला दिया, एक रेखा जी बन गई। तो जी क्या बन गई, इसको मिला देने के बाद जी क्या हो गई, ये है पॉलीगॉन, है ना, फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन। फिर दूसरी रेखा को हमने बनाया, दूसरी रेखा को हमने क्या ऐसे ही डॉट डॉट करके जो है डॉट डॉट करके प्रस्तुत कर दिया, दूसरी रेखा को जी डॉट डॉट करके प्रस्तुत कर दिया। और डॉट डॉट करके जो प्रस्तुत किया गया वो क्या है, फ्रीक्वेंसी कर्व। इस प्रकार से हमने हिस्टोग्राम और फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन और फ्रीक्वेंसी कर्व को समझने का प्रयास किया है आपने और हमने समझाने का प्रयास किया है। तो उसको बार-बार सुनिएगा, बार-बार समझने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद।